बिल्व, बेलपत्ता जिसे बोलते हैं, बॉटनिकल नेम है एगले मार्मेलोस, रूटेसी फैमिली है। बिल्व श्री फल मालूर ग्रंथिल सदाफल शांडिल्य कंटकी गंधगर्भ महाकपित और शैलेश। क्षेत्रीय नाम है इसका बेल, ये इसके पर्याय थे। क्षेत्रीय नाम है इसके बेल और फ्रूट में इसको इंग्लिश में बोलते हैं इसको बेल फ्रूट्स। स्वरूप है इसका मध्यम आकार का, एक इंच लंबे कांटे से युक्त इसका वृक्ष होता है। पत्र जो होते हैं संयुक्त होते हैं और त्रिपत्रक होते हैं, यानी तीन पत्ते वाला होता है ये। पुष्प हरित आभा वाले श्वेत मंजरियों से युक्त होते हैं। फल जो होते हैं तीन से चार इंच व्यास के गोलाकार, ये फल है ना, फल जो होते हैं इनकी त्वचा कठिन होती है, चिकनी होती है। फल जो होता है उसकी मज्जा पीत वर्ण की और मधुर, और बीज जो होते हैं छोटे होते हैं और कठिन होते हैं। सबने देखा होगा बेलपत्र तो। अब देखते हैं इसका उत्पत्ति स्थान, समस्त भारत में पाया जाता है। रस पंचक देखते हैं तो रस जो होता है कषाय तिक्त रस, वीर्य में उष्ण, विपाक में कटु होता है और गुण जो होते हैं इसके लघु और रुक्ष गुण होता है। नेक्स्ट देखते हैं कर्म और आमयिक प्रयोग इसका। कफ और वात का शमन करने वाला शोथहर वेदना स्थापक होने से वात व्याधियों में ये उपयोगी होता है। कच्चे फल की और तथा मूल त्वक का प्रयोग अग्निमांद्य में, अतिसार प्रवाहिका और ग्रहणी में उपयोगी होता है। इसका पक्व फल जो होता है वो विबंध में लाभकारी होता है। गर्भाशय में, शोथ में, स्वत प्रदर में और सूतिका रोगों में इसका प्रयोग किया जाता है। आचार्य चरक और सुश्रुत दोनों ने ही बेल को उत्तम संग्राही बताया है। फल वात शामक मानते हुए इसे ग्राही गुण के कारण पाचन संस्थान के लिए समर्थ औषधि माना जाता है। आयुर्वेद में अनेक औषधियों के गुण और योग का बेल में बेल का महत्व बताया गया है, परंतु एकाकी बिल्व चूर्ण, एकाकी बिल्व चूर्ण मूलत्व पत्र स्वरस का भी अत्यधिक उपयोगी है, लाभदायक होता है। चक्रदत्त बेल को पुरानी पेचिश अतिसारों में और अर्श में लाभकारी मानते हैं। बंगसेन ने और भाव प्रकाश ने इसे आंतों के विकारों में महत्वपूर्ण बताया है। यह आंतों की कार्य क्षमता बढ़ाता है, भूख को बढ़ाता है, इंद्रियों के बल को बढ़ाता है और अपक्व फल की जो मज्जा होती है वो रक्तातिसार में और रक्त अर्श जो होते हैं उनमें लाभदायक होती है। विशिष्ट योग देखना, दशमूलारिष्ट है, बिल्वादि चूर्ण है, बिल्व तेल है, बिल्वादि घृत है, बिल्व पंचक क्वाथ है। प्रयोज्यांग इसके हैं मूल त्वक फल और पत्र हैं। मात्रा देखते हैं तो चूर्ण लेना है तो तीन से छह ग्राम लेना है, सुरस लेना है तो दस से बीस एम एल लेना है, इसका पानक लेना है तो बीस से चालीस एम एल लेना है। इसका केमिकल कंपोजिशन देखते हैं तो मुख्यतः इसमें मार्बलोसिन प्रेजेंट होता है, इसके अलावा इसमें इगेलिन, इंगेलेनिन प्रेजेंट होता है।